Hi friends, welcome to my channel. मैं आज आपके लिए कुशन, फ्लावर वाली कुशन कैसे बनाते हैं मैं इजी तरीके से बता रही हूँ और दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग ध्यान से देख लीजिए, बहुत इजी है, मैं बताती हूँ। पहले हमको एक मीटर कपड़ा चाहिए। तो मैं क्या कर रही हूँ, जो लंबाई में नहीं करना है फ्रेंड्स, जो चौड़ाई कम रहता है ना उसी हम बीच में पकड़ के उसको लंबाई देख लीजिए, मैं दिखा रही हूँ ना, वैसे लंबाई उसको दोनों तरफ फोल्ड करना है, मतलब बीच में सेंटर में फोल्ड करना है। दिख रहा है ना फ्रेंड्स, एकदम दोनों साइड पकड़ के फिर हम क्या करना है फ्रेंड्स, तो ये मैं अभी दिखा रही हूँ ना, अभी मैंने फोल्ड कर दिया, चार भाग किया, मतलब सेंटर। अभी ये देख लीजिए, मैं दिखा रही हूँ ना, ये जो दिखा रही हूँ ना वहाँ हम काटना है फ्रेंड्स, तभी वो बीच में दो पार्ट बन जाएगा। तो हम एक मीटर में दो कुशन बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने अभी काट दिया, अभी ये एक पीस है फ्रेंड्स, देख लीजिए इतना छोटा बन गया अभी। तो नेक्स्ट क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो आप आगे पीछे का कपड़ा देख लीजिए, मैं अभी उल्टे कर रही हूँ फ्रेंड्स, उल्टे लेना है तो सीधे वाला कपड़ा अंदर होना चाहिए और ये जो मैंने उल्टा ले रही हूँ, मतलब पीछे वाला ले रही हूँ, सीधा वाला अंदर लेना है। तो दोनों तरफ जॉइंट करके देख लीजिए, बिल्कुल स्क्वायर जैसे दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स। तो ये जो कोने में है ना, हम सिलाई करना है फ्रेंड्स। सिलाई करने से तो है ना थोड़ा इजी हो जाता है। मैं अभी दिखा रही हूँ, देख लीजिए। तो थोड़ा सिलाई कर लीजिए। तो अभी सिलाई करके कंप्लीट कर लीजिए। देख लीजिए फ्रेंड्स, मैंने पूरा सिलाई कर दिया। अभी मैं क्या कर रही हूँ फ्रेंड्स, फोर इंच में मार्जिन कर रही हूँ। फोर इंच नीचे वाला पट्टी बिल्कुल लंबा सा फोर इंच फोर इंच डाल के उसको बिल्कुल लाइन बनाइए। तो नेक्स्ट उस साइड ऊपर नीचे दोनों तरफ चार इंच का निशान लगा के उसको लंबाई में निशाना लगाइए।
तो देख लीजिए, है ना फ्रेंड्स, अभी ये दो आगे पीछे दोनों, सॉरी ऊपर नीचे दोनों हो गया। तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, तो वहाँ से वहाँ आप देख लीजिए कितना है, ट्वेंटी फोर है फ्रेंड्स। तो ट्वेंटी फोर में हम चार पार्ट करेंगे फ्रेंड्स, छः, बारह, अठारह और चौबीस। अभी ऊपर भी ऐसे कर लीजिए ताकि है ना फ्रेंड्स मेरा आठ पेटल्स का फ्लावर बनेगा। अगर आप छोटा बनाना है तो आप देख लीजिए, आपका हिसाब से आप कर लीजिए। छः, आठ ऐसे अच्छा लगता है फ्रेंड्स, सात ऐसे नहीं होना चाहिए, तो थोड़ा मेजरमेंट के हिसाब से करना पड़ता है। तो मैं देख लिया अभी डिब्बे डिब्बे बना रही हूँ, तो बिल्कुल आप भी वैसे बनाइए। इजी है, थोड़ा ध्यान से करना पड़ता है। तो नीचे वाला मैंने दिखा है ना चार इंच का और ऊपर भी चार इंच का, और ये जो डिब्बे डिब्बे दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स छः छः इंच का है। तो दोनों तरफ किया मैंने, देख लीजिए, है ना, देख लीजिए फ्रेंड्स दोनों तरफ किया मैंने। ये एक मीटर में दो बनेगा फ्रेंड्स, अभी मैं एक वाला दिखा रही हूँ। तो नेक्स्ट मैं क्या कर रहे हैं फ्रेंड्स, इसको सिलाई करेंगे। तो थोड़ा मोटा वाला धागा लीजिए, अगर नहीं है पतला वाला धागा को चार या आठ लाइन बना के उसको डबल करके आप उसको तैयार कर सकते हो। ये मेरे पास ये धागा ये धागा था, ये मोटा वाला है फ्रेंड्स, मतलब कढ़ाई वाला है ये, तो ये मैं यूज़ कर रही हूँ। कितना मोटा धागा है उतना अच्छा आपका अच्छे से स्टिफ हो जाता है फ्रेंड्स, बार बार नहीं कटता है। तो देख लीजिए मैं जो निशाना लगाई हूँ ना लंबा सा, उसी में आप एक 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 सिलाई निकालिए हाथ से, बिल्कुल बाजू बाजू छोटे छोटे छोटे, देख लीजिए दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स, वैसे बिल्कुल एक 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 सिलाई निकालते जाइए। जो हमारा कहाँ तक निशाना है वहाँ तक दिख रहा है ना फ्रेंड्स। बस हो गया। अब क्या करना है फ्रेंड्स, खींच के दिख ली पीछे ऐसे सीधा वाला कपड़े में ऐसे दिखता है, तो खींच के फिर दोनों मिला के उसको गाढ़ करना है फ्रेंड्स। जो शुरू किया था ना वहाँ से और एंड को दोनों जॉइंट करके सिलाई करना है, मतलब एक घाट कर लीजिए, घाट देख लीजिए मैं बना रही हूँ।
अब थोड़ा ध्यान से गांठ बनाइए ताकि हम बाद में है ना दो वो और रुई डालते हैं ना फ्रेंड्स, तब ये खुल जाता है। तो इसलिए थोड़ा टाइट से दो तीन गांठ लगाइए, देख लीजिए, है ना। अभी एक रेडी हो गया फ्रेंड्स, देख लीजिए सीधा कपड़े में ऐसे दिखता है, बिल्कुल प्लेट प्लेट। तो पूरा लगाइए फ्रेंड्स, देखो कितना निशाना है हमारा, आठ है फ्रेंड्स। तो आठों को हम ऐसे कर कर के फिनिश करना है, बिल्कुल पास पास सुई से धागा निकालिए। ये बहुत जल्दी बनता है फ्रेंड्स, आप एक दो एक एक या दो घंटे में है ना आप बना सकते हो इसको, टाइम नहीं लगता है। आप सोफ़ा में इसको डेकोरेशन कर सकते हो, आप कार में रख सकते हो, बहुत अच्छा लगता है देखने में, बहुत सुंदर लगता है। देख लीजिए ऐसे दो तीन गांठ लगाइए ताकि वो अच्छे से स्टिफ हो सके। देख लीजिए, है ना फ्रेंड्स, पूरा कंप्लीट कर लीजिए। अभी पता चल गया ना फ्रेंड्स गांठ कैसे लगाना है, ठीक है। तो ये आप पूरा कंप्लीट कर लीजिए। तो देख लीजिए ये पूरा तैयार हो गया मेरा, देख लीजिए कैसे दिखता है सीधे कपड़े। तो ये पूरा रेडी हो गया फ्रेंड्स। अब हम नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप हम डालें करेंगे फ्रेंड्स, जो पहले हम पहले एक कोना को है ना बिल्कुल एक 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 मतलब जो अभी हमने गांठ किया ना वैसे इसको भी हम क्या करेंगे, ऐसे धागा निकालिए एक साइड बिल्कुल निकाल के उसको भी पूरा क्या करना है फ्रेंड्स, सारे उसको मिला के एक गांठ मारना है, तभी तो वो अच्छे से फ्लावर बन बन जाता है, बीच में है ना जॉइंट हो जाता है। तो ये ध्यान से बिल्कुल ये बहुत ध्यान से करना पड़ता है, अगर एक छुट गया ना तो पूरा खुल जाता है। तो ये पूरा आप अच्छे से ध्यान से उसको कर लीजिए। पूरा लास्ट में नहीं डालिए, थोड़ा सा छोड़ के मतलब आधा इंच सोच लो फ्रेंड्स। तो आधा इंच ऐसे निशाना लगा के आप सुई से निकालिए, अगर आपको मेजरमेंट थोड़ा ये हो जाता है तो। तो आप निकालिए। फिर लास्ट में क्या करना है फ्रेंड्स, वैसे पूरा मिल के उसको एक घाट मारना है। देख लीजिए फ्रेंड्स, अभी ये एंड हो गया। तो मैं अभी गांठ करूँगी फ्रेंड्स। ये अच्छे से करना है, ये बीच में यही मेन है। देख लीजिए मैं कर रही हूँ। जो पहले मैंने शुरू किया ना, वहाँ से उसी को उठा के फिर लास्ट वाला धागा को हम क्या करना है, गांठ मारना है, तभी तो वो अच्छे से टाइट हो जाता है। देख लीजिए मैं दिखा रही हूँ ना फ्रेंड्स, वैसे आप कर लीजिए। देख लीजिए फ्रेंड्स, है ना, अभी बीच में देख लीजिए कैसे जॉइंट और बिल्कुल फ्लावर जैसे दिख रहे हैं ना। तो ये हमारा एक साइड का बन गया फ्रेंड्स। अभी मैं उल्टा करके दिखाती हूँ आपको। उसको थोड़ा खींच के है ना शेप दे दीजिए। अभी देख लीजिए फ्रेंड्स, अभी अंदर है। अंदर को हम क्या करेंगे, वो रुई डालेंगे फ्रेंड्स। इसको है ना थोड़ा ऐसे गोलू गोलू बना के जो फ्लावर जैसे पेटल दिखा रहे हैं, दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स, उसी में अच्छे से घुसाइए, मतलब बिल्कुल कवर कर लीजिए उसको, ताकि वो अच्छे से स्टिफ हो सके। कितना आप डाल सकते हो उतना आप पूरा पैक कर लीजिए। थोड़ा ढीला डालोगे ना फ्रेंड्स, थोड़ा लूज़ लूज़ हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। आप सोफ़ा में रखेगा तो ऐसे खड़ा होना चाहिए ना फ्रेंड्स, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा डालिए, थोड़ा स्टिफ हो जाता है। तो आप अच्छे से इसको दबा दबा के डालिए। देख लीजिए मैं दिखा रही हूँ ना फ्रेंड्स, देख लीजिए जल्दी बन जाता है फ्रेंड्स। आप मैं बोल रहे हैं ना, एक घंटे या दो घंटे में आप दो कुशन बना सकते हो। बस सामान होना चाहिए फ्रेंड्स, कपड़े और ये रुई चाहिए। देख लीजिए मैंने पूरा कवर कर लिया और भी डाल रही हूँ मैं।
बहुत लगता है फ्रेंड्स, रुई एक के जी के आसपास लगता है। तो आप एक के जी तक ला के करने से ठीक है, कभी-कभी कम भी पड़ जाता है। तो फिर से हम क्या करना है फ्रेंड्स, ये पूरा कंप्लीट हो गया। तो मैं फिर से फिर कोना कोना को फिर मैं धागा डाल रही हूँ फ्रेंड्स, ताकि फिर उसको हम पैक करना है ना फ्रेंड्स, जो पहले मैं दिखाया था नीचे वाला को, तो ये भी वैसे ही बिल्कुल कोना कोना ये आधा इंच में निशान लगा के उसको सुई से निकालिए। देख लीजिए है ना, अभी फ्लावर शेप जैसे दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स, इजी है। तो आप बनाइए ज़रूर, दिखने में भी सुंदर लगेगा, आपका घर भी सुंदर दिखता है। और आप का, कार में भी रख सकते हो, कार में रखने रखने से ना बहुत सुंदर दिखता है फ्रेंड्स। देख लीजिए हो गया, अभी थोड़ा है, इसको अच्छे से है ना, ये बहुत अच्छे से इसको गाढ़ करना पड़ता है फ्रेंड्स। अगर बीच में भी कभी-कभी कट जाता है तो थोड़ा मोटा वाला धागा लीजिए। थोड़ा गाढ़ करना टाइम थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि हमने ज़्यादा रुई डाला हुआ रहता है ना फ्रेंड्स, तो थोड़ा गाढ़ करना मुश्किल होता है। फिर भी आप कोशिश कीजिए, थोड़ा टाइट से खींच के गांठ डालिए। बिल्कुल कितना आप खींच के गांठ लगा सकते हो, लगाइए फ्रेंड्स। यस फ्रेंड्स, अभी देख लीजिए बन गया हमारा फ्लावर वाली कुशन। इसको थोड़ा अच्छे से शेप दीजिए ताकि वो अच्छे से वो बैठ सके। यस, हमारा ये फ्लावर वाली कुशन बन के तैयार हो गया। तो इजी है ना फ्रेंड्स, बहुत इजी है, आप बनाइए ज़रूर। देख लीजिए, मैं मैंने बोला था ना आपको, एक मीटर कपड़े में दो कुशन बन जाता है। देख लीजिए मैं दोनों बनाई हूँ, आपको दिखा रही हूँ।
अभी बन, देख लीजिए कितना सुंदर लग रहा है ना फ्रेंड्स। मैंने अभी क्या किया फ्रेंड्स, बीच में है ना कुछ स्टोन लगाई हूँ, बटन भी आप लगा सकते हो आपका पसंद वाली। Thank you friends.